Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। तो कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया, ओके। चलो आगे चलते हैं। तो ये लेक्चर थोड़ा सा डिले हुआ, एक दिन दो दिन। कारण ये था कि मैं सोच रहा था कि इससे कुछ पार्ट्स बनाऊं, बट एक्चुअली हुआ क्या, इसके पार्ट्स बनाऊंगा तो होगा क्या, अगर बच्चा एक बार में नहीं देखता है तो एक कॉन्सेप्ट दूसरे से थोड़ा सा क्या है, कोरिलेटेड है इसको समझने के लिए। तो मैंने ये complete non aqueous titration complete in one lecture, ये पूरा टॉपिक एक ही लेक्चर में क्या कर दिया मैंने, इसको कवर अप कर दिया। थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा, ठीक है। जो बच्चे एक बार में ना देखना चाहें वो एक बार एक दिन में दो या तीन टॉपिक देख सकते हैं, पॉज करके छोड़ दें, फिर नेक्स्ट डे में उसके आगे से बढ़े। लेकिन क्योंकि इसके टॉपिक कुछ आपस में कोरिलेटेड रहेंगे, जैसे प्रिंसिपल, leveling effect, फिर टाइप्स ऑफ सॉल्वेंट, ठीक है ना, ये तीनों आपस में क्या रहेंगे, कोरिलेटेड रहेंगे। जब कोरिलेटेड है, एक दूसरे से संबंध रखते हैं, तो इनके मगर अलग अलग टॉपिक बना देता, भले छोटे छोटे लेक्चर हो जाते पाँच दस मिनट के, लेकिन फिर थोड़ा सा मेरी समझ को मेरे को ये लगा कि उतना अच्छा आप लोग कैच नहीं कर पाएंगे। तो कोई नहीं, जो लोग टुकड़ों में देखना चाहते हैं वो लोग एक एक टॉपिक करके देख लें, और जो लोग एक साथ देखना चाहते हैं वो लोग एक साथ देख सकते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना आज का लेक्चर, ठीक है। Chapter number two, volumetric titration and gravimetric analysis. ये जो लेक्चर है और non aqueous titration, दोनों जो हमारे बच्चे हैं d.pharma और b.pharma वाले first year के, b.pharma के जो फर्स्ट, फर्स्ट सेमेस्टर के बच्चे हैं, ठीक है ना, उनके काम आएगा ये। d.pharma के first year में तो ये काम है ही है। तो ठीक है, लेक्चर नंबर फाइव, सीक्वेंस में चीज़ों को देख रहे हो, ओके। तो समझते हैं हम लोग क्या है non aqueous titration, क्या क्या चीज़ें इसके अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं। अगर हम लोग गौर से देखें तो इसके अंदर हम लोग कवर करने वाले हैं अपना, इसकी थ्योरी समझेंगे कि क्या है थ्योरी में, क्या है, जनरल बातें, क्या होगा, किस सिद्धांत पे काम कर रहा है। इसके अंदर एक होता है leveling effect, जिस सिद्धांत पे काम करता है ना वहां पे एक इफेक्ट, leveling effect नहीं होगा अगर तो non aqueous titration हम लोग कर ही नहीं पाएंगे, ठीक है। अब leveling effect के चक्कर में जिनकी वजह से होता है, कौन करवाते हैं, सॉल्वेंट करवा रहे हैं, तो हमको थोड़ा सा सॉल्वेंट के बारे में पढ़ना पड़ता है। टाइप्स ऑफ सॉल्वेंट उसके हिसाब से हम लोग क्या कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं कि ये सॉल्वेंट ऐसा, ये सॉल्वेंट ऐसा। इंडिकेटर्स एज यूजुअल यूज होंगे, बिना इंडिकेटर का हमको पता ही नहीं चलेगा कि रिएक्शन कंप्लीट हो गई है। फिर इसी में टर्म आएगा alkalimetry और acidimetry, ठीक है, इसको भी देखेंगे हम लोग, एडवांटेज डिसएडवांटेज और फिर इसकी एप्लीकेशन। तो स्टार्ट करें, स्टार्ट करें तो ठीक है, हम पहले इसको थोड़ा समझ लेते हैं कि non aqueous titration है क्या। बढ़ते हैं तो देखो non aqueous titration है क्या, समझते हैं। एसिड बेस्ड titration का लेक्चर देख लिया है, एसिड बेस्ड titration अच्छे से याद है। बस अगर एसिड बेस्ड titration याद है तो बिल्कुल वही है, पूरी प्रोसेस वही होने वाली है, थोड़ा सा चेंज होने वाला है इसमें। वो क्या चीज चेंज होगी, पूरी प्रोसेस का मतलब वही सारी बातें होंगी इसके अंदर। मेरे पास एक क्या होने वाली है, ब्यूरेट होगी, ठीक है, और एक मेरे पास कोनिकल फ्लास्क होगा, इसके अंदर क्या होगा, आ, नोन वॉल्यूम का मेरे पास सॉल्यूशन होगा। इसका जो कंसंट्रेशन होगा वो क्या होगा, वो अननोन होगा। याद आ रही है बातें? कंसंट्रेशन क्या होने वाला है, अननोन होने वाला है। जिनको ये बातें पता है थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर लें, वीडियो को आगे बढ़ा लें, जिनको नहीं पता है शुरू से देखें और अच्छा क्लैरिटी आएगी। इसके अंदर जो सोल्यूशन भरा होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्टैंडर्ड सोल्यूशन। देख लें इसको, बेटर रहेगा। अब हम लोग क्या करते हैं, टाइट्रेट करते हैं। मान लो यहाँ से मेरे पास क्या आ रहे हैं, इसके अंदर OH माइनस आयन है और यहाँ पर H प्लस आयन, पूरा सब कुछ सेम, OH H प्लस से मिलेगा और न्यूट्रलाइज करेगा। बट कहानी कहाँ गड़बड़ होती है, एसिड बेस titration से क्यों ये अलग कर दिया गया? एसिड बेस यहाँ पे भी तो H प्लस और OH है, है तो ये भी एसिड बेस titration, तो डिफरेंस क्या है? देखो बच्चों समस्या ये आती है, अगर तुम लोगों को एसिड बेस तुम लोगों ने पढ़ रखा है तो तुमने एक टर्म पढ़ रखा होगा स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड, जानते हो ना क्या होते हैं strong acid and weak acid क्या होते हैं? जैसे मैं बोल दूंगा स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग वर्ड लगते ही स्ट्रॉन्ग चाहे वो एसिड हो, ठीक है, स्ट्रॉन्ग वर्ड यानी कि चाहे वो स्ट्रॉन्ग एसिड हो या स्ट्रॉन्ग बेस हो, ये वो होते हैं जो हंड्रेड प्रतिशत, सौ प्रतिशत इनका आयनीकरण हो जाता है, आयनाइज हो जाते हैं, हंड्रेड परसेंट आयनाइज हो जाते हैं, या हम कह सकते हैं हंड्रेड परसेंट डिसोसिएट हो जाते हैं, टूट जाते हैं, सौ प्रतिशत जितना हमने लिया पूरा का पूरा, है ना। मान लो हमने क्या ले लिया, दस ग्राम ले लिया है, तो पूरा पूरा दस ग्राम टूट जाएगा यहाँ पर, यहाँ शून्य बचेगा, यहाँ पूरा मेरे पास H प्लस और जो मान लो एसिड है तो इसके अंदर से क्या निकलेगा, इसको थोड़ा समझते हैं अच्छे से तो बात और अच्छे से क्लियर हो जाएगी। मान लो मेरे पास कोई एसिड है, ठीक है, ये कितना था, दस ग्राम था, तो ये अपने अंदर से जब H प्लस निकालेगा और प्लस A माइनस, तो ये भी कितने निकलेंगे, दस ग्राम। दस ग्राम से अगर बात समझ में नहीं आ रही होगी तो एक्चुअली मैं बता दूं, दस ग्राम नहीं बोलना चाहिए, या हमको बोलना चाहिए मोलैरिटी, समझते हो ना, सीख चुके होगे मोलैरिटी क्या होती है। अगर मेरे पास ये, अगर यहाँ पे वन मोल है तो ये भी कितना निकलेगा, वन मोल निकलेगा। अब वन मोल H प्लस जब यहां मौजूद है, बात को समझना, यहां अगर H प्लस कितने हैं, वन मोल है, तो इस वन मोल को न्यूट्रलाइज करने के लिए ऊपर से OH माइनस की भी कितनी जरूरत पड़ेगी, वन मोल, यानी कि H plus plus OH minus. अगर ये वन मोल है तो ये भी कितना लगेगा, वन मोल लगेगा, तभी तो इसको पूरा न्यूट्रलाइज कर पाएगा, तभी तो मेरी रिएक्शन कंप्लीट होगी। अगर मान लो, ठीक है, ये तो होगी स्ट्रॉन्ग की बात, तो मेरे को यहां से क्या है, अब ये वन मोल लगेगा तो यहां से मेरे को क्या पता होता है, इसका वॉल्यूम पता होता है, मोलैरिटी पता होती है, इसका वॉल्यूम पता है, मोलैरिटी जाननी है, ठीक है, यही सारी कहानी तो थी हमारी। अब हमको यहाँ से क्या लग जाएगा, एक आइडिया लग जाएगा। लेकिन देखो यहाँ पर जो मैंने ये स-, आ, पुरानी बात कर रहा हूं मैं, जो एच ए मैंने यहाँ पर घोल दिया है वो 100% डिसोसिएट हो गया, यानी कि यहाँ से सारे H प्लस यहाँ आ गए। तो मैंने यहाँ कितना घोला, यहां पर ये रिएक्शन से मैं पता लगा लूंगा। बात समझ में आई? ये अगर 100% आयनाइज कर गया है तो सारे के सारे एच ए किसमें कन्वर्ट हो गए होंगे, H प्लस में और ए माइनस में। तो मैं यहां से कितना एच ए मैंने घोला है, ठीक है, उसका मेरे को अमाउंट पता चल जाएगा। बट अगर मेरे पास यही क्या होगा, यही अगर मेरे पास क्या हो, वीक, बात समझना, कहानी किसकी हो जाए, वीक की हो जाए। अब वीक चाहे वो वीक एसिड हो और वीक बेस हो। अब समझना बात को, मान लो ये मेरे पास एच ए है, अगर ये वीक है तो ये 100% डिसोसिएट नहीं होता है, क्या बना लेता है, इक्विलिब्रियम। थोड़ा सा टूटेगा और फिर रिएक्शन ये वापस चलने लगेगी, थोड़ा सा टूटेगा और रिएक्शन ये वापस चलने लगेगी। मान लेते हैं ये कितना था, 1 मोल था। अब 1 मोल में से, ठीक है ना, 1 में से मान लो मात्र 0.2 डिसोसिएट हुआ और यहां कितना आ गया, ये 0.2 आ गया, ठीक है, ये कितना आ गया H प्लस पॉइंट टू, लेकिन 0.8 अभी भी बचा हुआ है। बात समझ लेना बहुत कायदे से, ध्यान दो यहां पर, 0.8 अभी भी बच गया। मेरा जो OH ऊपर से आएगा केवल इन 0.2 को ही तो क्या करेगा, न्यूट्रलाइज करेगा, और 0.2 के हिसाब से बता देगा इसका इतना मास है। बट ये गलत हो गया ना, क्योंकि यहां तो 0.8 अभी बचा हुआ है। एच ए जो था उसकी स्ट्रेंथ है यहाँ पर, ठीक है, 1 मोल की थी, कितनी है ये, 1 मोल डाला है मैंने, लेकिन ये कितना बताएगा ऊपर से जब जज करूंगा तो ये बताएगा कि केवल कितना है, 0.2 मोल है। अब मेरे पास क्या हुआ, एग्जैक्ट आंसर नहीं आएगा, मेरे पास कैलकुलेशन मेरी क्या आ जाएगी, गलत आ जाएगी। अच्छा, ये घटना कहाँ घट रही है, ये घटना घट रही है जब इनको मैं कहाँ डाल रहा हूं, इसको भी मैंने, इन दोनों को मैं कह सकता हूं, इन दोनों को मैंने कहाँ डिसॉल्व किया है, dissolve in water, dissolve in water. जब मैंने इनको किसके अंदर डिसॉल्व किया, वाटर। वाटर के लिए वर्ड इस्तेमाल कर लेंगे हम लोग। अब वाटर को हम लोग अब से क्या बोला करेंगे, एक्वस। क्या बोलेंगे, एक्वस। समझ लेना, बहुत आराम समझा रहा हूं मैं। तो हुआ क्या, हमने, हमने कहा ऐसा तो मेरी रीडिंग गलत आएगी, कॉन्सेप्ट पकड़ना जरा।
तो हमने क्या किया, इसका टूटना, पूरा टूटना जरूरी है, इसको भी स्ट्रॉन्ग एसिड की तरह बिहेव करवाना है। तो हमने कहा कि कोई ऐसी चीज मिल जाए जो इसके अंदर से H प्लस खींच के बाहर निकाले, तो ये पूरा पूरा क्या कर जाएगा, डिसोसिएट कर जाएगा। जो इसके अंदर से H प्लस खींच के बाहर निकालेगा, ठीक है। तो हमने क्या किया, कुछ ऐसे सॉल्वेंट इस्तेमाल किए, कुछ ऐसे सॉल्वेंट पानी के अलावा, तो पानी के अलावा जिनके अंदर पानी नहीं है उनको क्या बोलेंगे, ऐसी, ऐसा लिक्विड जिसके अंदर पानी नहीं है, लिक्विड विदाउट वाटर, जैसे तेल, तेल के अंदर पानी नहीं है तो ऑयल क्या है, विदाउट वाटर है। उसके लिए हमने शब्द इस्तेमाल किया नॉन एक्वस, एक्वस मतलब वाटर, और ऐसे सॉल्वेंट, ऐसा चीज जिसके अंदर इसको घोलेंगे, सॉल्वेंट मतलब समझते हो ना, जिसके अंदर चीजों को घोला जाता है, ऐसे सॉल्वेंट जिनके अंदर पानी बिल्कुल नहीं होगा उनको हम लोग क्या बोलेंगे, नॉन एक्वस सॉल्वेंट। तो कहानी मेरे ख्याल से तुम लोगों को समझ में आ गई होगी क्यों इस titration का नाम नॉन aqueous titration पड़ा है, क्यों जरूरत पड़ गई नॉन एक्वस सॉल्वेंट की, क्योंकि कहानी दिख रही है हम लोग यहां पर किसको टाइट्रेट कर रहे हैं, ध्यान से देखो इधर पे, हम लोग यहां पर किसको टाइट्रेट कर रहे हैं, वीक एसिड और बेस को। स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस, ये तो ऑटोमेटिक हमारे पास एसिड बेस titration से कवर अप हो जाएंगे। किससे कवर अप हो जाएंगे, एसिड बेस titration से क्या हो जाएंगे, कवर अप हो गए। तो पहली समस्या ये आई कि पानी इसको 100% डिसोसिएट नहीं कर पा रहा, डिसॉल्व नहीं कर रहा पा रहा है। डिसॉल्व किसमें कर रहे हैं, पानी में कर रहे हैं, तो hundred percent, 100% डिसॉल्व नहीं है, तो समस्या खड़ी हो गई। तो हमने कहा they are insoluble in water, they are insoluble in water, पानी में क्या है ये इनसॉल्युबल हो गए। पहली समस्या ये आ गई। अच्छा, मान लो अगर पानी में किसी तरीके से हमने बहुत डाइल्यूट कर दिया है ना, जैसे जैसे डाइल्यूट करते हैं आयनाइजेशन क्या करता है, इंक्रीज कर जाता है वीक एसिड बेस का। पता है ये चीज नहीं पता, दिमाग में डाल लो। जैसे जैसे हम इसको अगर पानी की मात्रा बढ़ाते चले जाएं, समझते हैं बात को, मान लो एक भी ये मेरे पास वीक एसिड है, मेरे पास क्या है, वीक एसिड है इसके अंदर, ठीक है, इसको तोड़ना है H plus plus A minus में। पहले इतना पानी था, मैंने और पानी बढ़ाया, मैंने और पानी बढ़ाया, जैसे जैसे पानी बढ़ाऊंगा ना मैं, इसकी क्वांटिटी point two, point four, point six, इसका आयनीकरण, आयनाइजेशन बढ़ता चला जाएगा। यानी कि मैं इसको क्या कर रहा हूं, डाइल्यूट कर रहा हूं। क्या कर रहा हूं, डाइल्यूट कर रहा हूं। तो इसको मैं आयनाइज करा सकता था, कैसे, डाइल्यूट करा करके। लेकिन एक समस्या कोई वीक है, कितना करा लोगे, बहुत ज्यादा नहीं होगा, ये वीक है, कुछ ही हो पाएगा। तो पानी भी मेरे पास क्या है, एक वीक एसिड और वीक बेस की तरह बिहेव करता है, न्यूट्रल होता है ना, यानी कि उसके अंदर बात करें अगर हम लोग, ये कहानी समझ में आ गई, वापस आएंगे इस पे, थोड़ा सा आगे चलते हैं हम लोग, कॉन्सेप्ट को पकड़ते हैं। पानी की बात करें, प्योर वाटर, किसकी बात कर रहा हूं मैं, प्योर वाटर की। ये कुछ इस तरीके से डिसोसिएट करता है, H plus plus O H minus ions. इसके अंदर पानी कितना होता है, टेन की पावर माइनस सेवन मोल्स है ना, और ये भी कितना होता है, टेन की पावर माइनस सेवन। तो जो पीएच की वैल्यू होती है, ठीक है, पीएच की वैल्यू फॉर्मूला याद होगा क्या होता है, minus log concentration of H plus ion. तो यहाँ रखेंगे माइनस लॉग टेन की पावर माइनस सेवन, और ये वैल्यू क्या आ गई, माइनस, थोड़ा सा जिसको ये चीज़ें नहीं पता उस थोड़ा सा देख लें इसको, तो चीज़ें और क्लियरिटी हो जाएगी। माइनस माइनस सेवन पावर आगे आ जाती है, और लॉग टेन, लॉग टेन की वैल्यू वन होती है, वैल्यू कितनी आ गई सेवन, तो पीएच कितना आया था इसका सेवन। ये जरूरी नहीं है, जस्ट एक्सप्लेन करने के लिए आप लोग भी इसको दिखा सकते हो। ओके, <clears throat> इससे फर्क क्या पड़ा? अब सीन ये है, जो मेरे पास वीक एसिड्स होते हैं, कौन होते हैं, वीक एसिड्स। वीक एसिड की कहानी ये है कि वो भी क्या होते हैं, वेरी वीक, वीक एसिड। इनकी कहानी क्या है, जब ये टूटते हैं H plus plus A minus, तो ये ना काफी कम, जैसे मान लो हो सकता है टेन की पावर माइनस सिक्स, बहुत पास, जितना ये पानी है उतना ही इसके H plus ions रहते हैं, यानी कि ये दोनों कंपेरेबल हैं, इसके आयंस और इसके आयंस क्या हैं, कंपेरेबल है, बहुत कम अंतर है। अच्छा, इससे फर्क क्या पड़ा, जिसको, जिनको ये बातें समझ में नहीं आ रही हैं उनको मैं एक चीज बताता हूं। मोल पर लीटर, इतने क्या हैं, इतने मोल हैं H plus के पर लीटर में। तो बात जरा समझना, इससे फर्क क्या पड़ेगा। तुम लोग यहां पर जब titration करा रहे थे, यहां पर titration करा रहे हो, तो एक तो H plus, जो मैंने अभी बात बताई है फिर रिपीट करूंगा, दिमाग ध्यान से देखना, ये एक H plus कहां से आ रहा है, वीक एसिड से आ रहा है, ठीक है। वीक एसिड को अगर ऊपर टाइट्रेट कर रहा है, मान लो वीक एसिड के H plus लिए इसने और फिर टाइट्रेट कर रहा है, तो वीक एसिड के जब H plus खत्म हो जाते हैं वीक एसिड से, तो वाटर के भी वाटर के H प्लस भी ऊपर से OH वाले जो आते हैं उनको क्या करते हैं, न्यूट्रलाइज करना स्टार्ट करते हैं, क्योंकि इन दोनों का अमाउंट लगभग लगभग सेम है, इन दोनों का जो नंबर ऑफ मोल्स हैं लगभग काफी क्लोज हैं। तो अब जो शार्प मेरा एंड पॉइंट आ जाना चाहिए था, जैसे वीक एसिड के H प्लस खत्म हुए वैसे तुरंत क्या आना चाहिए था, एंड पॉइंट। बट अब ये वाटर के भी H प्लस क्या कर रहा है, न्यूट्रलाइज कर रहा है। वाटर के भी H प्लस क्या कर रहा है, न्यूट्रलाइज कर रहा है। तो होता क्या है, एंड पॉइंट एकदम से क्लियर नहीं आ रहा है। तो दो बातें क्यों हम पानी को इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, एक पानी इनको पूरा डिसॉल्व नहीं कर पा रहा है, ठीक है, दूसरा पानी के H प्लस को भी ये क्या करना स्टार्ट करता है, न्यूट्रल। तो बात ये आती है क्या स्ट्रॉन्ग एसिड यूज करते तो क्या पानी के अंदर घोलते तो क्या उसके H प्लस न्यूट्रलाइज नहीं होते हैं? तो स्ट्रॉन्ग एसिड की बात बता दूं मैं, स्ट्रॉन्ग एसिड 100% क्या कर जाते हैं, आयनाइज कर जाते हैं। तो इसको देखो कंपैरिजन कैसे करोगे, कंपैरिजन करवाता हूं मैं। स्ट्रॉन्ग एसिड का पीएच कितना रहता है, याद है ना, 2 1। तो अगर मैं यहां बोलूं अगर ये 1 है वैल्यू तो H प्लस का कंसंट्रेशन होगा, इसीलिए बताया था मैंने। पीएच मैंने कैसे निकालता, H प्लस का कंसंट्रेशन था यहाँ पर। अगर वैल्यू 2 है या 1 है तो 1 ले लेते हैं, समझने के लिए ज़्यादा आसानी हो जाएगी। तो H प्लस का कंसंट्रेशन कितना होना चाहिए, 10 की पावर माइनस वन होना चाहिए। जब 10 की पावर माइनस वन यहाँ रखोगे तो पीएच की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 1 आ जाएगी। अब जरा देखते हैं यहाँ पर एक है वैल्यू मेरे पास, दो वैल्यूज को कंपेयर करा रहा हूं मैं, गौर से देखना। 10 की पावर माइनस सेवन, इसको अगर मैं लिखूं तो पॉइंट जीरो जीरो एक दो तीन चार पाँच छः और सात, और 10 की पावर माइनस वन तो पॉइंट वन। ये वैल्यू बहुत छोटी है इसके मुकाबले, तो ये नेग्लेक्ट हो जाती है, मतलब कि इसके आयंस इसके कंपैरिजन बहुत ना के बराबर रहते हैं, तो ये तुरंत क्या दे देता है मेरे को, एंड पॉइंट दे देगा, ठीक है ना। इसके H प्लस ये किसके हैं, स्ट्रॉन्ग एसिड के, ये किसके हैं, वाटर के, क्योंकि वाटर के H प्लस इसके मुकाबले बहुत कम है, तो स्ट्रॉन्ग एसिड के केस में वाटर के H प्लस आयन इंटरफेयर नहीं करते, थोड़े दो चार होते हैं खटाक से न्यूट्रलाइज हो जाते हैं, फर्क नहीं डालते, ठीक है। लेकिन क्योंकि इसके खुद के ही कम है, देखो जरा यहां पर मैंने कितना बताया था वीक एसिड के 10 की पावर माइनस सिक्स, तो 10 की पावर माइनस सिक्स इसको अगर मैं लिखूं तो जीरो पॉइंट जीरो एक दो तीन चार पाँच और छः, और ये तो हो गया वीक एसिड के, और वाटर के देख लो 1 2 3 4 5 6 और 7। कुछ लोगों को ये बात समझ में आ रही, दोनों पास पास में हैं, ठीक है ना, यानी कि यहां पर ये इसके खत्म हो जाएंगे तो वाटर के जब वाटर के जब अपने भी क्या करवाएगा, न्यूट्रलाइज करवाएगा तो एंड पॉइंट में बहुत ज्यादा फर्क देखने को मिलेगा। यहां पर जब वाटर के न्यूट्रलाइज होते हैं तो एंड पॉइंट में ना के बराबर फर्क आता है, कोई बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है। बात समझ में आ रही है? ये बात क्लियर कर पा रहे हो? और एक तरीके से समझाने की कोशिश करता हूं मैं। जैसे मान लो स्ट्रॉन्ग एसिड के 100 एच प्लस थे या 1000 थे, ठीक है, ये किसके थे? स्ट्रॉन्ग एसिड के। बात समझना जरा। तब वाटर के भी पड़े हुए हैं, वाटर के मान लो 2 पड़े हुए हैं H प्लस, क्योंकि इसके कंपेरिजन में बहुत कम है ना, तो हमने 2 मान लिया, 2 भी बहुत ज्यादा मान लिया। तो 1000 के बाद ये 2 H प्लस और लेगा तो एंड पॉइंट में बहुत ज्यादा अंतर नहीं आएगा। लेकिन यहां देखो जरा, यहां पर अगर मैं वीक एसिड के 100 मान लूं तो पानी के लगभग इसके कंपैरिजन में कितने मानने पड़ेंगे? 90 मानने पड़ेंगे। तो एंड पॉइंट आ जाना चाहिए था 100 के बाद, लेकिन अब एंड पॉइंट मेरा कब आएगा? 190 H प्लस जब ये कंज्यूम कर लेगा, बहुत कायदे समझना, जब ये 190 H प्लस कंज्यूम कर लेगा तब मेरा एंड पॉइंट आएगा। यहां एंड पॉइंट कब आएगा? जब 1002 H प्लस कंज्यूम आएगा तो मेरा क्या आ जाएगा? एंड पॉइंट। तो 1000 में 2 और जुड़े ना के बराबर, कोई फर्क नहीं पड़ा। लेकिन यहां 100 में 90 जुड़ गए, फर्क पड़ गया। ये कहानी समझा रहा हूं मैं क्यों non aqueous titration में हमें सॉल्वेंट की जरूरत पड़ रही है और क्यों वीक एसिड या वीक बेस में पानी अफेक्ट डाल रहा है एंड पॉइंट पर। बात समझ में आ रही है? रिपीट कर दूं एक बार फिर से बात को समझना। मैंने कहा स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस 100% आयनाइज हो जाते हैं, तो यहां पे जितना था उतना ही पूरा आ जाएगा। पहली समस्या तो ये आ रही है, वीक एसिड और वीक बेस पानी में पूरा डिसॉल्व नहीं हो पा रहे हैं तो 100% आयनाइज नहीं हो पा रहा, मेरे को एग्जैक्ट इसकी स्ट्रेंथ पता नहीं चल पाएगी, पहली चीज। दूसरी चीज, ठीक है ना, एग्जैक्ट स्ट्रेंथ इसकी पता नहीं चल पाएगी, बाकी प्रोसेस पूरी सेम है। दूसरी चीज समझें अगर, तो मैंने जैसे कहा कि स्ट्रॉन्ग एसिड जो होते हैं उनका पीएच कितना होता है, 1 या 2 होता है, उसके मुकाबले H प्लस जो आयन है वाटर के ना के बराबर है। कुछ एक आध अगर ले भी लेगा H प्लस एंड पॉइंट देते वक्त तो एंड पॉइंट पे जो आएगा मेरा बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला। लेकिन यहाँ पे दोनों के आयंस क्या है, लगभग लगभग बराबर हैं, तो एंड पॉइंट जब आएगा 100 इसके खाएगा, 90 इसके खाएगा, तो एंड पॉइंट पे बहुत फर्क पड़ जाएगा। अब तुम कह रहे हो सर यहाँ पे 90 ले लिए, वहां 2 ले लिए, चलो वहां 90 ले लेते हैं। जब वहां 90 लेंगे तब भी कितना आएगा, 1090, बहुत ज्यादा अंतर नहीं है। वो डाटा थोड़ा देखने में बड़ा लग रहा है, वो करीब 1 लाख होगा तो 90 होंगे, तो 1000 में 90 जोड़ो बहुत ज्यादा अंतर नहीं आ रहा, लेकिन यहाँ 100 में 90 जोड़ो एक, 190, बहुत अंतर आ जाएगा। तो यहाँ एंड पॉइंट पे फर्क पड़ेगा, मोटी मोटी बात समझ लो। वहां एंड पॉइंट पे फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि वहां पे H प्लस जो स्ट्रॉन्ग एसिड के होते हैं बहुत ज्यादा होते हैं कंपेयर टू वाटर। क्लियर है? तो दो चीजें क्यों हम लोग नॉन एक्वस सॉल्वेंट इस्तेमाल कर रहे हैं, पानी एक तो 100% डिसोसिएट नहीं कर पा रहा है और दूसरा पानी के H प्लस आयन खुद जाके रिएक्ट करते हैं और हमको शार्प एंड पॉइंट मतलब क्लियर कट एंड पॉइंट नहीं देखने को मिलता है। क्या ये बातें समझ में आ गई?
ये था इसका पूरा कहानी। बात बाकी इसके अंदर सारी बातें सेम है। अब उसमें एक कॉन्सेप्ट और आएगा आगे, leveling effect, उसको हम इसी से कोरिलेट करके बात करेंगे। तो ये उम्मीद करता हूं समझ में आ गया होगा। अगर कोई चीज़ में प्रॉब्लम करती है अभी भी तो मेरे को कमेंट लिख के देना कि ये चीज़ दिक्कत दे रही है, मैं उसको नेक्स्ट लेक्चर में एज अ डाउट क्लियर कर दूंगा। चलिए आगे बढ़े, चलते हैं अपनी थ्योरी की तरफ। Non aqueous titration क्या कह रहा है? Non aqueous titration is used to titrate very weak acid और बेस। पहली चीज पकड़ लो दिमाग में, जो बहुत वीक एसिड और बेस होते हैं उनको ही टाइट्रेट करने के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं। स्ट्रॉन्ग एसिड बेस तो एसिड बेस titration से हमारे हो जाते हैं। और सब्सटेंस इनसॉल्युबल इन वाटर, दोनों बातें मैंने डिस्कस करी, क्या घटनाएं हो रही हैं, दोनों बातें यहां पर कवर हो रही हैं। Therefore solvent used to dissolve analyte, analyte को डिसॉल्व करने के लिए एनालाइट पकड़ रहे हो क्या है, नहीं लेक्चर पढ़े तो पुराने लेक्चर देख लो। Used to dissolve analyte is non aqueous, no water. इसीलिए हम ऐसा सॉल्वेंट इस्तेमाल करते हैं जो कि नॉन एक्वस है, जो ये दोनों समस्याओं को दूर कर दे, वीक को स्ट्रांग बना दे और इनसॉल्युबल को सॉल्युबल कर दे। इसीलिए हम नॉन एक्वस सॉल्वेंट का इस्तेमाल करते हैं। अब ये कैसे घटना घटेगी, कैसे ऐसा कर पाएगा, वो भी देखेंगे हम लोग, ठीक है। Why water is not used, ठीक है, पानी क्यों नहीं इस्तेमाल हो रहा है। Analyte is insoluble in water, obviously बात है, कुछ चीजें नहीं घुलती है, पानी है ना। अब इसकी कहानी अगर हम गौर से देखें, पा, पानी कैसा होता है, पोलर होता है। पोलर के अंदर जो बहुत ज़्यादा पोलर है वो ज़्यादा डिजॉल्व हो जाएगा, सारी केमिस्ट्री की बातें आ जाएंगी तो केमिकल में चले जाएंगे हम लोग बहुत ज़्यादा। कुछ होते हैं जो पानी में डिजॉल्व नहीं होते, जैसे ऑयल पानी में डिजॉल्व नहीं होता लेकिन किसी और चीज़ में डिजॉल्व हो जाएगा, अल्कोहल है उसमें हो सकता है और डिजॉल्व हो जाए। तो कुछ चीज़ें अल्कोहल पानी में अच्छा खासा डिजॉल्व हो जाता है, ऑयल डिजॉल्व नहीं होता है, उल्टा बोल दिया, ठीक है। तो कुछ चीज़ें नो डाउट पानी में डिजॉल्व नहीं होती, कोई बात नहीं। Water can behave as a weak acid, water खुद एक वीक एसिड या वीक बेस की तरह बिहेव करता है। मैंने बताया था पानी के खुद के टेन की power minus seven H plus ion मौजूद रहते हैं और टेन की power minus seven O H minus ion मौजूद रहते हैं। तो वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग एसिड और बेस के आगे ये जो नंबर है बहुत ना के बराबर है, फर्क नहीं पड़ता उसको। लेकिन वीक एसिड और बेस अगर एनालाइट होगा हमारा, उसको ये नंबर प्रभावित करेंगे no doubt. If we are titrating, अगर हम टाइट्रेट कर रहे हैं वेरी वीक एसिड और weak base in aqueous solution, then it is possible that, तो ऐसी संभावना है that it can compete with weak acid और बेस, यानी कि हो सकता है, हो सकता है पानी के H plus आकर के पहले न्यूट्रलाइज होने की कोशिश करें, बजाय इसके कि जो हमारा वीक एसिड और बेस है उसके H plus आके न्यूट्रलाइज हो। ठीक है, बात समझ में आ रही, कंपटीशन स्टार्ट हो जाएगा। Okay, With regard to proton donation and acceptance. Proton donation मतलब कौन प्रोटॉन पहले देगा, वीक पानी भी है, वीक हमारा एनालाइट भी है, कौन प्रोटॉन देगा पहले, या वीक मेरा पानी भी है बेस और वीक बेस मेरा कोई एनालाइट भी, तो कौन पहले प्रोटॉन लेगा। तो एक होड़ लग सकती है, इनके बीच में कंपटीशन स्टार्ट हो सकता है। ऐसे केस में जब मेरी titration चल रहा होगा तो जो न्यूट्रलाइजेशन पॉइंट आएगा उसमें पता नहीं चल पाएगा कि H plus किसके कंज्यूम हो रहे हैं, मेरे एनालाइट के कंज्यूम हो रहे हैं या पानी के कंज्यूम हो रहे हैं। बातें क्लियर हो रही हैं? ओके, आगे आते हैं। यहाँ पे एक छोटा सा एग्जांपल दे रखा है, एच थ्री ओ प्लस। मैं बता चुका हूं एच थ्री ओ प्लस कुछ और नहीं है, H plus ही है। H plus कभी अकेला नहीं रहता, तो पानी के साथ अटैक करके इस फॉर्म में रहता है, पिछले लेक्चर में बता चुका हूं। Okay, can compete with R N S three plus, काफी वीक बेस होता है ये, ठीक है ना। ये किसके साथ compete, if it happen then we don't get correct end point by titration. ये एक एग्जांपल हो गया, अगर आप थ्योरी लिख रहे हैं तो एक एग्जांपल दे सकते हो, ठीक है, कि मेरा जो वाटर है वो आर एन एस थ्री, ये एक बेस है अमोनिया, ठीक है ना, जिसके साथ क्या करता है, कंपीट करेगा, इसकी वजह से मेरा एंड पॉइंट क्लियर नहीं आएगा। एंड पॉइंट क्लियर क्यों नहीं आएगा, ये मैंने स्टार्टिंग में डिस्कस किया, क्यों नहीं आएगा, क्यों, वो H plus इसके मतलब जो मेरे H plus आएंगे वो इस वाले OH से रिएक्ट करेंगे, मतलब H plus इससे रिएक्ट करेगा या इससे रिएक्ट करेगा, दिक्कत आना स्टार्ट हो जाएगी। ये पानी दे रहा, पानी की हमें नहीं चाहिए। Generally the acid with pKa, pKa क्या होता है, देखो एक चीज बता दूं मैं, HA जो वीक होते हैं, वीक वीक की बात कर रहा हूं, जो वीक होते हैं वो कुछ ऐसे टूटते हैं, H plus plus A minus. अब इसको तुमको अगर इक्विलिब्रियम पढ़ रखा है तो हम लोग एक डिसोसिएशन कांस्टेंट Ka लिखते हैं, जिसकी वैल्यू क्या होती है, अपॉन एच ए। याद आया? अब देखो K की वैल्यू जितनी ज्यादा होगी, H plus जितना ज्यादा होगा, K की वैल्यू उतनी ज्यादा होगी, यानी कि H plus ज्यादा है, ठीक है, यानी कि इसका कंसंट्रेशन जितना ज्यादा है, कंसंट्रेशन ज्यादा होने का मतलब क्या है, टेन की पावर उतनी माइनस में कम होती चली जाएगी, यानी कि वो मोर एसिडिक होगा। तो वही बात बता रहा है, अगर पीकेए की वैल्यू एसिड के केस में ज्यादा है किससे, सेवन से, यानी कि एट नाइन है ना, और and bases with PKB, sorry ये बी है, पी की value less than seven can not be determined determined accurately in aqueous solution. अगर पीके पीके भी बहुत ज़्यादा याद नहीं हो रहा है तो जस्ट याद याद कर लेना, इस पॉइंट को छोड़ सकते हो, क्योंकि यहीं से हम लोग है ना जो पीके होता है फिर हम लोग क्या कर लेते हैं, इसको माइनस लॉग के, इस तरीके से हम पीके निकालते हैं, ठीक है। तो इसके कॉन्सेप्ट में बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। तो ये हम हमको एक तरह से कहीं ना कहीं एसिड एसिड स्ट्रेंथ की ही बात बताते हैं, पीके और पीकेबी कहीं ना कहीं हमको एसिडिक स्ट्रेंथ की ही बात बताते हैं। तो यहाँ थोड़ा सा मैं सही कर दूं, ठीक है, ये क्या है, pKb। Okay, can not be determined accurately in aqueous solution. Many organic solvent, अब कह रहा है वो कई सारे जो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट है, ऑर्गेनिक मतलब समझते हो ना, carbon containing, such as acetone, alcohol etcetera can easily replace water. पानी की जगह हम इनका इस्तेमाल कर सकते हैं एज अ सॉल्वेंट, ठीक है, water as they compete less effectively with analyte. मतलब एनालाइट के अंदर से जो H प्लस निकलेंगे उससे उतना ज्यादा कंपटीशन नहीं करेंगे ये, क्योंकि ये खुद इनके अंदर से H प्लस ना के बराबर निकलते हैं। फॉर प्रोटॉन डोनेशन और एक्सेप्टेंस, यानी ये सॉल्वेंट एनालाइट के H प्लस से कंपीट नहीं करेंगे, कंपीट नहीं करेंगे, क्यों नहीं करेंगे, ये खुद अपने अंदर से H प्लस को नहीं निकालेंगे, ठीक है ना। पानी से भी ज्यादा वीक है ये, अल्कोहल पानी से भी ज्यादा वीक एसिड है, ठीक है ना। अल्कोहल की अगर एसिडिटी की बात करूं मैं तो वाटर और अल्कोहल, तो ये इसका एसिडिक स्ट्रेंथ की बात कर रहा हूं मैं, किसकी बात हो गई, एसिडिक स्ट्रेंथ की बात। अल्कोहल बहुत वीक है, यानी कि बहुत कम ना के बराबर निकालेगा, तो हम इसको एज ए सॉल्वेंट इस्तेमाल कर सकते हैं। बात समझ में आ गई, क्लियर है? चलें आगे। Principle of non aqueous titration based on Bronsted Lowry theory. Bronsted Lowry हम लोग कर चुके हैं, थोड़ा सा यहाँ पे इसको एक्सप्लेन कर दूंगा मैं कि कैसे ये प्रिंसिपल हमारा काम कर रहा है। तो ब्रॉन्स्टेड लॉरी ने देखो एक बात क्लियर कट बोल दी थी, जो अपने अंदर से H प्लस निकालेगा, डोनेट करेगा, वो क्या कहलाएगा, एसिड कहलाएगा। और जो H प्लस को एक्सेप्ट करेगा, है ना, मान लेते हैं यहाँ पर ये माइनस है और ये H प्लस यहाँ से एक्सेप्ट कर रहा है, तो ये क्या बन जाएगा, HA बन जाएगा। तो ये मेरे पास जो H प्लस को एक्सेप्ट करेगा वो क्या कहलाएगा, बेस कहलाएगा। तो यहाँ पर हम लोग सारी जो बातें हैं एसिड बेस की, donation, donate, donation of H plus, और दूसरी बात किसमें करेंगे, acceptance of H plus, acceptance of H plus. सारी बातें हमारी डोनेशन ऑफ H प्लस और एक्सेप्टेंस ऑफ H प्लस, यानी कि हम एसिड बेस को ब्रॉन्स्टेड लॉरी के हिसाब से डिफाइन करते हुए अपना non aqueous titration का पूरा कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है ना। तो बार बार तुमको ये एक वर्ड मिल रहा होगा, मैं बता दूं, डोनेशन, प्रोटॉन, H प्लस को क्या कहते हैं भाई, प्रोटॉन होता है ना, H प्लस क्या है, इसी को तो प्रोटॉन बोलते हैं। तो प्रोटॉन डोनेशन और एक्सेप्टेंस, ये जो वर्ड आ रहा है बार बार, ये इसीलिए आ रहा है क्योंकि हम लोग ये वाला क्या कर रहे हैं, इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। ये वही पूरा पॉइंट है जो मैंने एसिड बेस थ्योरी में एक्सप्लेन किया था, यहाँ पर थोड़ा सा और बता दिया। क्लियर है बातें? चले आगे, यहां तक बातें क्लियर हो गई, ओके।
leveling effect. देखो बड़ा इंटरेस्टिंग चीज है leveling effect. लेवल मतलब समझते होगे ना, लेवल में लेके आना। तू मेरे लेवल का नहीं है, थोड़ा ऊंचा उठ, थोड़ी पढ़ाई कर तो मेरे लेवल का आ जाएगा। तो यहां पर हम लोग जो नॉन एक्वस सॉल्वेंट इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या इस्तेमाल कर रहे हैं? Non aqueous solvent. वो एक वीक एसिड की औकात बढ़ा करके, उसका लेवल बढ़ा करके उसको स्ट्रॉन्ग एसिड बना देंगे, या वीक बेस की औकात बढ़ा करके उसको स्ट्रॉन्ग बेस बना देंगे, एक लेवल ले आएंगे स्ट्रॉन्ग के बराबर, तो नाम पड़ गया leveling effect, है ना। स्ट्रॉन्ग एसिड और बेस के लेवल पे लेके आ जाएंगे तो नाम क्या हो गया? leveling effect, ठीक है। या सॉल्वेंट लेवलिंग, क्योंकि सॉल्वेंट के द्वारा लेवलिंग की जा रही है तो नाम क्या पड़ गया? सॉल्वेंट लेवलिंग। क्लियर होगी बातें, है ना। ये तो समस्या आ रही थी नॉन एक्वस सॉल्वेंट की मेरे पास पानी के अंदर वो पार्शियली डिसोसिएट हो रहा था, बहुत कम डिसोसिएट हो रहा था, तो हमने ऐसा सॉल्वेंट इस्तेमाल किया कि वो स्ट्रांग हो जाए और पूरा पूरा डिसोसिएट हो जाए। देखो कैसे हो रहा है leveling effect और solvent levelling refer to the effect, ये वो इफेक्ट है सॉल्वेंट का ऑन द प्रॉपर्टीज ऑफ, किसकी प्रॉपर्टी पे? एसिड और बेस। एसिड और बेस की प्रॉपर्टी पे ये अफेक्ट डालते हैं। Strength of all acids and bases are levelled by the solvent, बराबर कर दिए जाते हैं, लेवल कर दिए गए, ठीक है ना। तो कुछ नहीं है, लेवल मतलब वीक एसिड और बेस को लेवल लेकर के स्ट्रॉन्ग एसिड और बेस के बराबर आ जा रहे हैं, यही है leveling effect, ठीक है ना। बच्चा कहता पता नहीं क्या है leveling effect, अब समझो कैसे। तो यहां पर हम समझते हैं थोड़ा सा कि ठीक है, देखो क्या कर रहा है, एग्जाम्पल ले रहा है, when water taken as solvent, पानी को हमने सॉल्वेंट की तरह H C L, H plus C L में टूटा, H two S O four, two H plus S O four में टूटा, H N O three ऐसे टूटा, एच सी एल फोर, ठीक है ना, इसे क्या कहते हैं, परक्लोरिक एसिड, ये कुछ ऐसे टूटा। All act as strong acid in water, यानी कि in water all act as strong acid. पानी के अंदर सारे कैसे बिहेव कर रहे हैं, स्ट्रॉन्ग एसिड की तरह, बट क्या इनकी सबकी स्ट्रेंथ बराबर है? नहीं। तो एक तरह से हम कह सकते हैं पानी ने इन सबकी स्ट्रेंथ को बराबर करके लेवल कर दिया है, लेकिन इसको हम अपने कॉन्सेप्ट में समझते हैं थोड़ा सा। ये ले लिया हमने क्या, ऑक्सैलिक एसिड, ये क्या है मेरे पास, ऑक्सैलिक एसिड। पानी में डाला तो पूरी तरीके देखो रिवर्सिबल साइन आ गया, मतलब कुछ टूट के इधर आ गया, बाद बाकी इधर ही बना रहा, कुछ टूट के इधर आया, बाद बाकी ये ऐसी पड़ा रहा, हंड्रेड परसेंट आयनाइज नहीं हुआ। तो पानी के अंदर ऑक्सैलिक एसिड कैसा बन गया, एक पार्शियली डिसोसिएट, पार्शियली मतलब कुछ थोड़ा सा डिसोसिएट हुआ, तो इन वाटर इट मतलब oxalic acid act as weak acid. अब ये बेचारा वीक पड़ गया, मैं कुछ ऐसा सॉल्वेंट इस्तेमाल करूं कि ये भी क्या हो जाए, स्ट्रांग हो जाए, तो मजा आ जाए फिर, है ना, मेरा काम हो जाएगा। अब देखो, जब मैंने अमोनिया को सॉल्वेंट की तरह लिया, अमोनिया टेकन एज सॉल्वेंट, तो अमोनिया में ये सारे के सारे अगेन कैसे बिहेव कर रहे हैं, स्ट्रॉन्ग एसिड, क्योंकि अमोनिया खुद अपने आप में क्या है, बेस होता है, ये, ये खुद अपने आप में क्या है, बेस है। तो बेस के अंदर ये एसिड है, easily H plus ion donate करेंगे। अमोनिया ने इससे H प्लस आयन खींचने का काम किया, इससे सारे खींच लिए जितने थे यहाँ पे, मान लो सौ हैं, दो सौ हैं, एक मोल है, दो मोल है, सब खींच लिए। तो ऑक्सैलिक एसिड ने भी अपने सारे H प्लस दे दिए। तो अमोनिया के अंदर ऑक्सैलिक एसिड कैसे बिहेव करने लगा, स्ट्रॉन्ग एसिड कर दिया भैया लेवल। अब ऑक्सैलिक एसिड कहेगा पानी में मत मिलो, अमोनिया के अंदर मिलो, तब बताऊंगा कि मैं स्ट्रांग हूं तुम स्ट्रांग हो, है ना। अपने इलाके में तो हर कोई शेर होता है। तो पानी में ये स्ट्रांग थे, ये नहीं था, इसने धमकाया अमोनिया के अंदर आओ फिर बताता हूं मैं। जैसे अमोनिया के अंदर आए, इनने कहा यार तुम भी तो स्ट्रांग हो, हमारे बराबरी हो, तो लेवल हो गया इनका। क्या हो गया, लेवल हो गया। क्लियर हो गया leveling effect, दो या तीन नंबर में आएगा, तो इसको तुम लोग अब कर पाओगे leveling effect, ये एग्जांपल दे सकते हो। क्लियर है, चले आगे। ओके ओके, अब देखो सॉल्वेंट, जैसे यहाँ पे मैं छोटी सी बात बताऊं, मैंने एक एग्जांपल लिया यहाँ पर अमोनिया का। एसिड को तोड़ने के लिए अमोनिया बेस का इस्तेमाल किया। अगर मान लो यहाँ कोई बेस होता तो मैं किसका इस्तेमाल करता, एसिड का इस्तेमाल करता, है ना। अमोनिया इससे प्रोटॉन निकलवा रहा है, अब बेस होता तो उसको प्रोटॉन देता। तो यानी कि मैं कह सकता हूं मेरा सॉल्वेंट एसिड या बेस कुछ भी हो सकता है। बस यही इसी आधार पे हमने कुछ solvents के क्लासिफिकेशन कर दिए हैं। आओ देखते हैं क्या क्या क्लासिफिकेशन है। Types of solvent used in non aqueous titration. हमने किस तरह से इस आधार पे सॉल्वेंट एक्वस और इनका क्या कर दिया है, मतलब नॉन एक्वस के अंदर इस्तेमाल होने वाले solvents को क्या कर दिया है, क्लासिफाई कर दिया है। बात समझ में आ रही है? तो देखते हैं, चार कैटेगरी में बड़ा बड़ा तोड़ा है हम लोगों ने इसको, ठीक है। तो ए प्रोटिक सॉल्वेंट या नॉन डिसोसिएटिव सॉल्वेंट, किसी भी नाम से बुला सकते हो, जो टूट, जो खुद आयनाइज नहीं होंगे, ठीक है, खुद टूटेंगे नहीं। Aprotic solvent are chemically neutral है, ये ध्यान रखोगे, ठीक है। This solvent not reactive and do not undergo any reaction with acids और बेसिस। हम लोग यहां देख रहे थे कि अमोनिया इसके साथ क्या कर रहा था, रिएक्ट कर रहा था, लेकिन कुछ सॉल्वेंट ऐसे भी होते हैं जो कुछ नहीं करेंगे ऐसा, तो फिर क्या करेंगे, इनका काम क्या है, ये कुछ नहीं करते हैं। इनका dielectric constant of protic is काफी लो, काफी कम होता है, ठीक है ना। They do not lead to the ionization of solute, ये सॉल्यूट का आयनाइजेशन भी नहीं करते हैं। इनका प्राइमरी फंक्शन क्या है, डाइल्यूट द रिएक्शन मिक्सचर।
रिएक्शन मिक्सचर को क्या करते हैं, डाइल्यूट करने में हेल्प करते हैं। जितना ज्यादा डाइल्यूशन होगा आयनाइजेशन उतना ज्यादा होता चला जाएगा। ये नहीं तोड़ते हैं, डाइल्यूशन की वजह से आयनाइजेशन हो जाता है, ये खुद कोई रोल प्ले नहीं करते हैं। कौन कौन से हैं इसके अंदर, ठीक है, तो सबसे ज्यादा इस्तेमाल होता है एसीटोनाइट्राइल, जो तुमको मिल जाएगा, ठीक है। बाद बाकी टॉल्वीन है, टेट्राक्लोराइड है, बेंजीन है एंड क्लोरिनेटेड हाइड्रोकार्बन है। तो ये थे मेरे पास ए प्रोटिक, यानी कि ना तो H प्लस देंगे ना H प्लस लेंगे, ठीक है ना। अच्छा, अमोनिया की बात करें, यहां पर अमोनिया क्या कर रहा है, H प्लस ले रहा है। ये जो सॉल्वेंट है ammonia as a solvent taking away H plus, अपने साथ क्या ले आ रहा है खींच करके, H प्लस ले आ रहा है, बट यहां पर ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है, इसीलिए इसका नाम क्या पड़ा, ए प्रोटिक, बिना H प्लस वाला। क्लियर है। प्रोटोफिलिक, फिलिक मतलब लविंग, फिलिक मतलब लविंग, जो प्यार करे, लविंग कह लो और अट्रैक्टिंग कह लो, यानी कि प्रोटॉन को अट्रैक्ट करने वाला, प्रोटॉन से प्यार करने वाला है ना। तो सॉल्वेंट या डिसोसिएटिव सॉल्वेंट, ये क्या कर जाएंगे, सॉल्वेंट ऐसे होंगे डिसोसिएट कर जाएंगे, प्रोटॉन से प्यार करने वाला है ना। ये देख लो, ये है प्रोटॉन से प्यार करने वाला। अमोनिया क्या हो गया, दिस इज प्रोटोफिलिक, है ना, प्रोटॉन से प्यार कर रहा है, खींच रहा है प्रोटॉन को अपने पास। क्या करेगा, protophilic solvent are solvent whose basicity is greater than that of water. इनकी बेसिसिटी पानी से बहुत ज्यादा होती है। These solvent have great affinity towards positively charged proton. Affinity मतलब लगाव, प्यार बहुत ज्यादा है पॉजिटिवली चार्ज प्रोटॉन के लिए। प्रोटॉन फिर बता दूं क्या होते हैं, H plus. Protophilic solvents in the presence of an acid solution, acidic solution, अगर सॉल्यूशन कैसा है acidic, result in the formation of conjugate base of the acid. Acid को तोड़ देंगे और क्या बनाएंगे, एंड सॉल्वेटेड प्रोटॉन। देखो कहानी बता दूं मैं, ये, ये मेरे पास एसिड है, कलर चेंज करता हूं मैं, थोड़ा सा समझाता हूं। ये मेरे पास क्या है, this is acid. Bronsted Lowry, Bronsted Lowry theory याद है, ये क्या है इसका कॉन्जुगेट बेस है, और ये कैसे H प्लस हो गए, प्रोटोनेटेड, सॉरी सॉल्वेटेड। सॉल्वेटेड मतलब सॉल्वेटेड वो होते हैं जिनको पानी आके घेर लेंगे। सॉल्वेटेड मतलब क्या होता है, जैसे मान लो ये H प्लस इस तरीके से आए यहां पर, और जो पानी का माइनस, ये माइनस होता है ना इधर, इसको चारों तरफ से पानी आकर के क्या कर लेंगे, घेर लेता है। ऐसे आयंस जिनको पानी के मॉलिक्यूल आकर के क्या कर लें, घेर लें, क्योंकि इसके पास प्लस है और इसके पास सबके पास क्या माइनस है, तो इसको मैं कहता हूं सॉल्वेटेड आयन। क्या कहता हूं, सॉल्वेटेड आयन, ठीक है ना, सॉल्वेटेड आयन। क्लियर है? तो यही बात कह रहा है। अच्छा, जितना ज्यादा H plus बाहर होता चला जाएगा उतना ज्यादा मेरे को क्या मिल जाएगा, ये ओ माइनस मिल जाएगा, और मेरे ऊपर से जो वो आ रहे हैं H plus, वो इससे क्या करेंगे, रिएक्ट करेंगे और मेरे को न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन दे देंगे। चलो आगे आते हैं, ठीक है। सॉल्वेटेड प्रोटॉन, जो प्रोटॉन था मेरे पास कैसा हो गया, सॉल्वेटेड हो गया। H plus को चारों तरफ से वाटर के मॉलिक्यूल ने क्या कर लिया है, कवर कर लिया है। The primary function of protophilic solvent is to improve the acidic strength. देखो अमोनिया क्या कर रहा था, अमोनिया क्या कर रहा है, इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ को इंक्रीज कर रहा है, लेवल कर रहा है। अमोनिया इसको लेवल बढ़ा रहा है, इसका लेवल कि तुम भी स्ट्रांग हो जाओ, तो वही काम है यहां पर। Primary function of protophilic solvent is to improve the acidic strength of weak acid. They enhance the strength of weak acid by accepting proton readily. तुरंत वीक एसिड से प्रोटॉन खींचेंगे, खींचेंगे और उसको तोड़ते चले जाएंगे। जब वो पूरे तरह से आयनाइज हो जाएगा तो ऑटोमेटिक स्ट्रांग हो जाएगा, है ना। तो क्या काम कर रहे हैं, एक्सेप्ट प्रोटॉन रेडिली, तुरंत। रेडिली मतलब, रेडिली मतलब तुरंत। Because they have a high affinity, काफी ज्यादा हाई एफिनिटी होती है, लगा होता है towards proton, they show a levelling action on weak acid. Weak acid के ऊपर कैसा एक्शन है इनका, लेवल करने का काम करते हैं। एग्जाम्पल की बात कर लें हम लोग, तो एग्जाम्पल मेरे पास जो बहुत कॉमन एग्जाम्पल है डाई मिथाइल फॉर्मामाइड, जिसको हम डी एम एफ भी कहते हैं। Liquid ammonia, ether, amines and ketones, ये सब भी इस्तेमाल होते हैं। डी एम एफ तुम्हें बड़ा कॉमन सा नाम देखने को मिल जाएगा। क्लियर है बात है यहां तक, क्लियर है? आओ आगे चलते हैं, ठीक है। प्रोटोजेनिक, जेनिक, जेनिक मतलब जनरेट करना, क्या करना, जनरेट करना, प्रोटॉन को जनरेट करने वाला, प्रोटॉन को जनरेट करने वाले सॉल्वेंट जो अपने अंदर से H plus निकालेंगे, यानी खुद कैसे होने वाले हैं, ये एसिडिक होने वाले हैं। Protogenic solvent are one producing, क्या प्रोड्यूस कर रहे हैं, proton, hydrogen ion. The chemical nature of protogenic solvent, obviously बात है, प्रोटॉन निकालेगा कौन होंगे, एसिड होंगे। अभी पढ़ा हमने ब्रॉन्स्टेड लॉरी, ब्रॉन्स्टेड लॉरी थ्योरी में, क्या होंगे ये, एसिडिक होंगे। The acidity of this solvent is usually greater than that of water, पानी से इनकी एसिडिटी बहुत ज्यादा होती है, ठीक है। द प्राइमरी फंक्शन, इसका मेन फंक्शन क्या है, improve the basic strength of weak base. Weak base का बेसिक स्ट्रेंथ बढ़ाएंगे, उससे उसको H plus देंगे। क्या करेंगे, उसको H plus दे करके उसकी बेसिक स्ट्रेंथ को इंक्रीज करेंगे। They enhance the Strength of weak base, they enhance the strength of weak base. जैसे मान लो कोई मेरे पास वीक बेस है बी ओ एच, ये क्या कर रहा है, आयनाइज कर रहा है, और यहां से ओ एच माइनस, तो हो क्या रहा है, ये क्या कर रहे हैं, एच प्लस इसको क्या कर रहा है, ढेर सारा एच प्लस दे रहा है। क्या कर रहा है इसको, इसको एच प्लस ये देगा, एच प्लस देगा तो खटाक से इसको क्या करेगा, तोड़ेगा इसको, ठीक है ना, सॉरी हाँ बेसिक स्ट्रेंथ इसको एच प्लस देगा तो ये ओ एच माइनस क्या है, इससे निकल निकल के बाहर आते जाएंगे ये, ठीक है ना। तो इसको क्या कर रहा है वो एच प्लस दे रहा है। Okay, prime function of protogenic solvent is to improve the basic strength of weak base, weak base by donating proton. क्या डोनेट कर रहे हैं, एच प्लस डोनेट करेंगे। ये मेरा वीक बेस है और ये यहां से क्या इसको डोनेट करेंगे, एच प्लस डोनेट करेंगे। Because their proton donating capacity is very high, they show a levelling action on weak base. अब ये बहुत ज्यादा हाई है तो इसको पूरा पूरा क्या करेंगे, डिसोसिएट करने में हेल्प करेंगे। तो ये क्या करेंगे, इसको लेवल करके ले आएंगे, लेवलिंग एक्शन है। एग्जाम्पल की बात करें, सल्फ्यूरिक एसिड या ग्लेशियल एसिटिक एसिड, बड़ा कॉमन है ये। ग्लेशियल वर्ड क्यों इस्तेमाल होता है पता है ना, ग्लेशियल मतलब बिना पानी का। ऐसा एसिटिक एसिड है तो ये भी acetic acid C H three C O O H, बिना पानी वाला, जिसके अंदर पानी का कोई भी अंश नहीं होगा। Anhydrous, anhydrous hydrogen fluoride, anhydrous hydrogen fluoride and formic acid, ये सारे मेरे पास क्या है, प्रोटोजेनिक सॉल्वेंट है जो प्रोटोन को, प्रोटॉन को डोनेट करते हैं। क्लियर है बातें? एम्फीप्रोटिक, एम्फी वर्ड बच्चों मतलब होता है बोथ, प्रोटिक मतलब प्रोटॉन। ऐसे सॉल्वेंट जो समय पड़ने पर एसिड की तरह बिहेव करेंगे, सामने वाला कैसा है, समय पड़ने पर बेस की तरह बिहेव करेंगे, सामने वाले का नेचर कैसा है, है ना, सामने वाला तुम्हारे साथ कैसा पेश आ रहा है, तुम भी वैसे ही उसके साथ पेश आते हो। तो एम्फी प्रोटिक सॉल्वेंट वही है, ये भी कैसे हैं, डिसोसिएटिव सॉल्वेंट है। सामने वाला एनालाइट अगर एसिडिक है तो ये बेस बन जाते हैं, सामने वाला एनालाइट अगर बेसिक है तो ये एसिड की तरह बिहेव, बिहेव करने लगते हैं। क्या है बातें, समझते हैं इसके बारे में। Solvents having characteristics of protophilic, proton loving and protogenic solvent are called amphiprotic solvent, जिसके पास दोनों टेंडेंसी होंगी, प्रोटॉन लवर भी है और प्रोटॉन डोनेट भी कर सकता है। Amphiprotic solvent are similar to water molecule, that is they exhibit both acidic and basic property. Water के पास भी दोनों प्रॉपर्टी है, वो भी क्या है, एम्फीप्रोटिक है, बट उससे ज्यादा अच्छा होता है ये। They can accept और डोनेट प्रोटॉन रेडिली, पानी के कंपैरिजन में इसकी क्षमता थोड़ी ज्यादा है। Based on type of solute used, हम लोग सॉल्यूट एनालाइट क्या यूज कर रहे हैं, ठीक है, ये या तो प्रोटॉन को एक्सेप्ट करेगा या प्रोटॉन को डोनेट करवा देगा।
In the presence of weak base they donate proton. We be, weak base इस्तेमाल कर लेंगे तो प्रोटॉन को डोनेट करेंगे, thereby increasing the basicity strength of the base used. जो बेस हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं उसकी बेसिक स्ट्रेंथ को क्या कर देंगे, ये इंक्रीज कर देगा। In the presence of weak acid they accept proton, weak acid से खींचेंगे तुरंत, देयरबाय जिसके द्वारा increasing the acidic strength of the acid used. जो हम वीक एसिड यूज कर रहे हैं उसका एसिडिक स्ट्रेंथ को इंक्रीज कर देगा। एग्जाम्पल की बात करें तो सबसे कॉमन एग्जाम्पल में कौन आते हैं, अल्कोहल्स, जो तुम्हें याद रखने हैं। Weak organic acid such as acetic acid and weak organic acid acetic acid होगा इसके अंदर, इसके अंदर भी कौन आ गया हमारे पास, एसिटिक एसिड, और दूसरा कौन आ गया, अल्कोहल। अल्कोहल में हम लोग इथेनॉल या मिथनॉल का इस्तेमाल कर सकते हैं। क्लियर है बातें यहां तक, बातें क्लियर हैं? तो मेरे ख्याल से टाइप्स ऑफ सॉल्वेंट जो चार टाइप के थे हमारे, काफी अच्छे तरीके से समझ में आ गया है क्यों हम लोगों ने किस बेस पे सॉल्वेंट को डिवाइड कर रखा है सॉल्वेंट के नेचर के हिसाब से, ठीक है ना, कि वो एनालाइट मेरा एसिडिक है तो बेसिक सॉल्वेंट, बेसिक सॉल्वेंट इस्तेमाल कर लें, एनालाइट मेरा बेसिक है तो हम लोग एसिडिक सॉल्वेंट इस्तेमाल कर रहे हैं। क्लियर है? अब फिर वही सारी कहानी आ जाती है यहाँ पे। अब देखो ये जो अब तक हमने पीछे पढ़ लिया ना, ये था इतना मेन हमारा non aqueous titration जो कुछ थोड़ा सा नया था। बाद बाकी वही इंडिकेटर इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। Acidimetry alkalimetry very simple, उसमें कुछ नहीं करना है, वो भी अभी देखेंगे एकदम ऐसे हो जाएगा। अब इसमें कुछ नहीं बचा, अब हलवा हो गया ये। इंडिकेटर, इंडिकेटर कौन होते हैं, डिटेक्शन ऑफ एंड पॉइंट के लिए हम जो इस्तेमाल इंडिकेटर, इंडिकेटर की कहानी वही है, कौन से इस्तेमाल करते हैं वो दो चार हैं, उनको या, याद कर लो। कौन कौन से इस्तेमाल करते हैं, एक क्रिस्टल वॉलेट इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना। कैसा होता है ये, 0.5% वेट बाय वॉल्यूम, मैं बता चुका हूं क्या मतलब होता है। 0.5% weight by volume in glacial acetic acid. क्या कलर देगा ये, वॉलेट कलर देता है in basic medium and yellow green देता है इन एसिडिक मीडियम। अब ये बातें थोड़ी सी तुम्हें यहाँ पे रटने वाली हो गई। इंडिकेटर क्या होते हैं, वही सेम कहानी है इंडिकेटर की, कैसे बिहेव करेंगे क्या होगा, ठीक है ना। बस कौन कौन से हम लोग यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं वो थोड़ा सा तुमको रटना पड़ेगा, ठीक है। किसके लिए इस्तेमाल होता है, जब हम लोग बेस को टाइट्रेट कर रहे होते हैं उसमें इस्तेमाल होता है ये, ठीक है। किसके साथ, पर क्लोराइड एसिड, उसके साथ हम लोग इसको क्या करते हैं, इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। इसमें कुछ ज्यादा खास नहीं है। और एसिड ब्लू बी इंडिकेटर, ये भी क्या है, 0.5% ग्लेशियल एसिडिक एसिड में प्रिपेयर किया जाता है। कहाँ के लिए होता है, ब्लू कलर देता है बेसिक मीडियम में एंड पिंक कलर देता है एसिडिक मीडियम में। अब ये लर्निंग है, यहाँ पे कुछ समझाने वाला नहीं है। Quinaldine employed as indicator determination of drug substance in solution of डाईमिथाइल, जब हम लोग डाईमिथाइल फॉर्मामाइड सॉल्यूशन का इस्तेमाल करते हैं तब क्यूनालिडीन रेड का इस्तेमाल करते हैं। 0.1% W by V solution in ethanol, ऐसे प्रिपेयर करते हैं इसको हम लोग। The colour change from purple red to pale green, ठीक है ना। अच्छा, ऐसा हो सकता है कुछ अलग-अलग बुक्स में थोड़ा बहुत कुछ चेंजेस हो सकते हैं, तो उसके लिए परेशान नहीं होना, ठीक है। अगर आपके टीचर आपको कहीं पढ़ा रहे हैं, वो कह रहे हैं नहीं पेल नहीं है, हल्का सा डार्क या ग्रीन होगा, तो उससे ज़्यादा परेशान नहीं होना। अलग अलग बुक का थोड़ा रेफरेंस रहता है, तो उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है ना। ये लिखोगे तो भी सही है, वो लिखोगे तो भी सही है, क्लियर है। Thymol blue used as 0.2% weight by volume solution in methanol. The color change from yellow to blue. Used as an indicator titration substance acting as acid in DMF. जो सब्सटेंस एसिड की तरह बिहेव कर रहे हैं इन डीएमएफ में, डाइमिथाइल फॉर्मामाइड में, तब हम लोग क्या इस्तेमाल कर रहे हैं, थाइमोल ब्लू का इस्तेमाल कर रहे हैं। ये बात समझ में आ रही है, क्लियर है। तो ये थे इंडिकेटर, सिंपल सा इंडिकेटर, कुछ था ही नहीं, वो तो याद करने वाला है, है ना। मेन कॉन्सेप्ट हमारा क्या था, non aqueous titration. क्या है ये non aqueous titration, क्या है ये types of solvent. बार बार टीचर बोल रहे हो types of solvent बताओ, तो समझ में आया types of solvent. Weak base को हम लोग आ, क्या कर रहे हैं, टाइट्रेट कर रहे हैं या एसिड को, उसके हिसाब से हमारे सॉल्वेंट बन जाते हैं। मेरा सॉल्वेंट डिसोसिएट आयनाइज करेगा कि नहीं करेगा, हम उसके हिसाब से उसे डिसोसिएट और नॉन डिसोसिएट में डिस्टिंग्विश कर सकते हैं, ठीक है। alkalimetry और acidimetry, बच्चा कहता पता नहीं क्या है ये, कुछ नहीं है। alkalimetry, अल्काली में ध्यान रखना, अल्काली मतलब मैट्री मतलब मेजरमेंट, यहाँ पर सबसे बड़ा बच्चा कंफ्यूज कर जाता है। ये अल्काली मतलब यहाँ पर हम लोग जो टाइट्रेंट है वो अल्काली होगा, यानी कि हम लोग एक्चुअल में किसको टाइट्रेट कर रहे हैं, एसिड को। acidimetry में मेरा टाइट्रेंट जो है, यानी कि ब्यूरेट में जो भरा हुआ वो एसिड है, तो टाइट्रेट किसको कर रहे होंगे, बेस को, वीक बेस को, बस खत्म, बाकी सारी कहानी वही है। Example used for quantitative estimation of basic drugs, ठीक है। बेसिक ड्रग्स जो होते हैं, बेसिक इन नेचर, बेसिक मतलब बेसिक नहीं, बेसिक इन नेचर, उनको एस्टिमेशन acidimetry. क्या इस acidimetry बोला क्यों जा रहा है, टाइट्रेंट हम कौन सा इस्तेमाल कर रहे हैं उसके हिसाब से हम लोग इसको क्या बोल रहे हैं, acidimetry, alkalimetry. क्या यूज कर रहे हैं acidimetry में, strong acidic, sorry strong acid, क्या इस्तेमाल कर रहे हैं, स्ट्रॉन्ग एसिड। एक एग्जांपल है perchloric acid H C L O four. Solvent use to dissolve analyte are protogenic in nature. जो सॉल्वेंट हम जिसके अंदर एनालाइट को डिसॉल्व करेंगे वो कैसा होगा, प्रोटोजेनिक इन नेचर होगा, जैसे ग्लेशियल एसिटिक एसिड। देखो ब्यूरेट में अलग है, ठीक है, इसके अंदर जो भर रहे हैं इसकी कहानी थोड़ी सी अलग हो गई। Indicator use crystal violet. Drug which can be determined by acidimetry are ephedrine, morphine, acyclovir, adrenaline, caffeine. तो यहाँ पे बस ये दो बातें याद रखनी थी हमको मेन, ये बल्कि कहो तीन बातें।
Alkalimetry एस्टिमेशन किसका कर रहे हैं? वीक एसिडिक ड्रग का एस्टिमेशन कर रहे हैं। टाइट्रेंट कौन सा होगा? स्ट्रॉन्ग बेस हो जाएगा। सॉल्वेंट कैसा होगा? प्रोटोफिलिक होगा, प्रोटॉन लवर होगा, ठीक है। एग्जाम्पल डीएमएफ है, ठीक है ना, डाईमिथाइल फॉर्मामाइड। इसका ये फॉर्मूला है, देखो इसका ये, इसका स्ट्रक्चर बना दूं मैं, ये N और साथ में क्या है सी एच ओ और ये सी एच थ्री और सी एच थ्री, कंफ्यूज मत कर जाना इससे, ठीक है ना। ये हो गया मेरा डीएमएफ का molecular formula. Indicator use thymol blue. Drug कौन कौन से होते हैं? Nalidixic acid, acetazolamide, fluorouracil, allopurinol, और भी हो सकते हैं, ये कॉमन ड्रग्स हैं जो इस्तेमाल करते हैं। तो alkalimetry और acidimetry, अगर कभी क्वेश्चन आता है, वैसे तो इसमें बहुत बड़ा क्वेश्चन आता नहीं, अगर आ जाता है कि alkalimetry को डिटेल में बताओ, तो alkalimetry में हम लोग क्या कर रहे हैं, बेसिक ड्रग्स को एनालाइज कर रहे हैं। तो पूरी कहानी लेके आ जाओगे कि alkalimetry है क्या, ये non aqueous titration के बारे में लिखोगे, फिर किस प्रिंसिपल पर बेस है, हम लोग उसका प्रिंसिपल लिख दोगे ब्रॉन्स्टेड लॉरी वाला, ठीक है। सॉल्वेंट कौन सा इस्तेमाल कर रहे हैं उसको सॉल्वेंट के बारे में दिया ही रखा है। इस तरीके से हम लोग इसके बारे में बातें लिखते हुए चले आएंगे और ये अच्छा खासा पाँच नंबर का क्वेश्चन तुम लिखना चाहते हो तो लिख सकते हो, ये नहीं कि इतना ही लिख के छोड़ देना है, फिर थोड़ा डिटेलिंग देना पड़ेगा। भाई ये है तो non aqueous titration ही, तो जितनी बातें non aqueous titration में हमने पढ़ी हैं वो बातें इसमें जोड़ते हुए इसको बड़ा कर सकते हो। सिंपल है ना, क्लियर। एडवांटेज, अब आ जाते हैं हम लोग अपने पार्ट एडवांटेज पे। Advantage of non aqueous titration, क्या एडवांटेज है? The advantage of non aqueous solvent are as follow. Non aqueous titration facilitate the titration of weak acid and weak base. ये तो पढ़ ही रहे हैं भैया, वीक एसिड और वीक बेस को हम लोग इजीली इससे क्या कर पा रहे हैं, टाइट्रेट कर पा रहे हैं, क्योंकि इनको weak acid and weak base को काफी टफ होता है टाइट्रेट करना यूजिंग एक्वस सॉल्यूशन। पानी में करेंगे तो बहुत सारी दिक्कतें आती हैं, नहीं कर पाएंगे, बहुत दिक्कत है, ठीक है। Non aqueous titration are used to perform volumetric analysis of organic acids and that are insoluble in water. देखो वही बात है जो बातें हमने स्टार्टिंग में पढ़ी है, वीक एसिड बेस को कर रहे हैं, एक बात ये बता दी, फिर उसी बात को थोड़ा सा अलग बताया इसने कि जो पानी में इंसॉल्युबल है उनके लिए करते हैं, ठीक है। Additionally use to analyse the mixture of acid. अच्छा हाँ, यहाँ पर कई बार अगर एसिड्स के मिक्सचर है हमारे पास, क्या है, एसिड के मिक्सचर हैं, तो मिक्सचर ऑफ एसिड्स के लिए भी हम लोग इसको क्या कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसकी डिटेलिंग अभी यहाँ पे नहीं लेंगे, लेकिन मान लो मेरे पास दो या तीन अलग अलग वीक एसिड्स हैं, तो हम लोग उसको क्या कर सकते हैं, यहाँ पर इसके थ्रू उसको अलग अलग एंड पॉइंट आएंगे हमारे पास और हम उसको क्या कर लेंगे, एनालाइज कर सकते हैं, ठीक है। Non aqueous titration provide accurate result, result काफी एक्यूरेट आता है, एंड पॉइंट काफी शार्प होते हैं इसके। Non aqueous titration are simple and easy to perform, काफी सिंपल है, ऑब्वियसली बात है, बहुत ज्यादा टफ नहीं है, बहुत सिंपल है। Non aqueous titration hold a lot of significance in assays of pharmaceutical प्रोडक्ट। बच्चों ऐसे क्या होता है पता होगा, ऐसे मतलब जो फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट हमारे तैयार हो जाते हैं उनकी डिटेल स्टडी, उनका प्यूरिफिकेशन, टेस्टिंग, प्योरिटी, पूरा डिटेल जब करते हैं तो उसको ऐसे कहा जाता है। सिंपल सी बात है, डिटेल स्टडी करेंगे तो ऐसे कहा जाएगा, उसमें ये हेल्प करता है। Non aqueous titration offer great selectivity, selection में हेल्प करता है। Examples of non aqueous titration are the analysis of drugs like tetracycline, antihistamine, codeine phosphate and many more. इन सब ड्रग्स की क्या है, example of non titration are the analysis. हम लोग इन ड्रग्स की क्या करते हैं, एनालिसिस करते हैं। इजीली हो जाता है, किसी और तरीके से करना इनको क्या होता है, थोड़ा सा दिक्कत होता है। तो आधी बातें तो मन से बना के भी लिख सकते हो, मेन मेन बात, बात, आ, बातें पकड़नी है। Accurate result, insoluble in water, है ना, मेन मेन बात पकड़ लेनी है तो एडवांटेज हो गई है। क्लियर है? अच्छा, क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है, what are the advantage of non aqueous titration over aqueous titration, same point होंगे, ठीक है ना। एक्वस titration के ऊपर इस titration के क्या एडवांटेज है, सेम आंसर रहेगा। डिसएडवांटेज क्या है, non aqueous solvents are less stable. जो नॉन एक्वस सॉल्वेंट होता है स्टेबल नहीं है ज्यादा, पानी जैसे हम लेते हैं तो वो रखा है रखा रहता है। नॉन एक्वस सॉल्वेंट अगर सही से स्टोर नहीं करेंगे थोड़े टाइम के बाद वो अनस्टेबल हो जाते हैं, मतलब अपनी प्रॉपर्टी खो देते हैं। Non aqueous titration require correction in temperature from time to time. हमें जो जहां हम परफॉर्म कर रहे हैं वहां पर क्या है, ठीक है, आ, उसका जो टेम्परेचर हमें होता है टाइम टू टाइम चेक करना रहता है, अदरवाइज क्या होगा, जो हमारा आयनाइजेशन है उसके ऊपर फर्क पड़ जाएगा। कैलिब्रेशन इज मैंडेटरी, कैलिब्रेट करना, कैलिब्रेट करना समझते होगा ना क्या होता है कैलिब्रेशन। तो कैलिब्रेट क्या है, मैंडेटरी है, जरूरी है, हर इस्तेमाल के बाद हम लोगों को उसका कैलिब्रेट करना जरूरी हो जाता है। क्लियर है? तो अब देखो ये एडवांटेज, डिसएडवांटेज और एप्लीकेशन, वो तो हमने एप्लीकेशन मतलब कहां कहां हम इसका और इस्तेमाल कर सकते हैं। तो non aqueous titration use to determine the purity of the assay, जो हम लोग एसे किया है क्या वो प्योर है। Non aqueous titration use to determine the concentration of the given analyte, ठीक है, सिंपल है, जो एनालाइट दे रखा है उसका कंसंट्रेशन हम लोग यहां से निकाल सकते हैं। Non aqueous titration are use to determine hydrophobic drug, जो ड्रग पानी से भागते हैं, पानी में घुलते नहीं है, उनको हम लोग यहां से क्या कर सकते हैं, डिटरमाइन इनका titration कर सकते हैं। जैसे कि स्टीरॉयड है, फिनोबार्बिटोन है, टेट्रासाइक्लिन है, डायूरेटिक्स है, many more. Non aqueous titration are use to determine the drug composition, drug का कंपोजिशन क्या है, ड्रग के अंदर क्या क्या है। क्लियर है बातें? ओके, तो ये था हमारा आज का लेक्चर, ठीक है। स्टार्टिंग की तीन बातें, theory, principle and levelling effect, फिर उसके बाद हमने पढ़ लिया types of solvent. यही तीन से चार पॉइंट, देखो मैंने इसीलिए लेक्चर को तोड़ा नहीं है, ये सारे जो पॉइंट लगातार एक के बाद एक जब पकड़ोगे इसे, ठीक है, तो तुमको ज्यादा बेटर ये अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि एक आज पढ़ लोगे फिर एक कल पढ़ोगे, जब अगला लेक्चर अगर देखोगे तो दोबारा से पहला लेक्चर देखने की जरूरत पड़ जाती, इसीलिए मैंने इसको क्या किया है, एक ही लेक्चर में कवर अप कर दिया है। क्लियर है?
ठीक है। तो इसके बाद हम लोग नया जो है हमारे पास जो बचे हुए titration बचे हुए हैं उसका लेक्चर बनाएंगे, ठीक है ना। उसका लेक्चर मैं लेके आऊँगा, एक या दो दिन लग जाता है लेक्चर प्रिपेयर करने में, थोड़ा सा कई बार कुछ और प्रॉब्लम, प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, ठीक है, कुछ और भी काम होते हैं मेरे पास, तो थोड़ा सा कई बार लेट हो जाता है। कुछ बच्चे कह रहे हैं सर रोज़ रोज़ लेक्चर डालिए, तो रोज़ डालना पॉसिबल नहीं हो पा रहा है मेरे लिए, क्योंकि और भी काम होते हैं मेरे पास थोड़े से। तो मैं कोशिश करूँगा दो से तीन दिन के अंदर एक लेक्चर मेरा, और जहाँ तक हो सकेगा कि कंप्लीट लेक्चर ही डाल दूँ, ठीक है। अगर तोड़ने की जरूरत पड़ेगी, छोटे लेक्चर होंगे तो देखूंगा मैं उसको रोज़ डालूंगा, अगर बस ऐसा एक लेक्चर बनाने की जरूरत पड़ी जो पूरा बनेगा तो टाइम लग सकता है, ठीक है ना। तो क्या करना है तुम लोगों को, कॉपी पेन लेके बैठना है, क्या बातें मैं बता रहा हूँ उसको नोट करते हुए चलोगे। जो नोट्स है कोशिश करो खुद से लिखो, मैं लिंक दे देता हूँ डिस्क्रिप्शन में, नो डाउट उससे तुम लोग डाउनलोड कर सकते हो, बट कोशिश ये करो एक बार खुद से नोट्स लिखते हुए चलो, जहां तक समझने वाली चीजें हैं। जो ये याद करने वाली चीजें ठीक है उसको तुम नोट्स डाउनलोड कर लो, कभी भी उसको तुम बैठ के याद कर सकते हो, तो ठीक है ना। तो क्या बताया मैंने, जो चीज समझा रहा हूं उसके लिए कॉपी पेन लेके बैठो और नोट करते चलो साथ साथ में, क्लियर है। और क्या करना है, रिवाइज करना है। रिवाइज करोगे बार बार, एक बार लेक्चर देख लिया, फिर एक या दो दिन के बाद फिर देखो इसको, बार बार रिवाइज होगा। रिवाइज होने से क्या होगा, दिमाग में चीजें सेट हो जाएंगी और तुमको फिर चीजों को समझने में दिक्कत नहीं आएगी। क्लियर है? पढ़ोगे, रिवाइज करोगे, गुड, ऑल द बेस्ट।